जब भी हम गूगल एड रन करते हैं तो डेफिनेटली यहां पर एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम हमें देखने को मिलती है, जिसको कहते हैं आप limited by budget. जी हां, ये limited by budget जो है ना, ये बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट करता है। अब इससे कैसे आप बाहर आ सकते हैं, यानी कि इस प्रॉब्लम को कैसे आप सॉल्यूशन इसका जो है निकाल सकते हैं, मैं यहां पर इस वीडियो के अंदर आपको तीन प्रैक्टिकल जो है चीजें बताने वाला हूं। तो चलिए एक या दो ऐसी चीजें हैं जो आपको जो है यहां पे एक्सप्लेन भी किया जा सकता है, बट मैं यहां पे चाहूंगा कि आपको जो है प्रैक्टिकल दिखाऊंगा कि तभी आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो चलिए जानने के लिए जो है वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। गाइस, मेरा नाम है मंजीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Digital Manjit. तो अब आगे बढ़ने से पहले तो डेफिनेटली गाइस यही होता है कि मैं अब प्रैक्टिकल दिखाने वाला हूं। प्रैक्टिकल दिखाने के लिए मुझे लेके चलना पड़ेगा आपको कंप्यूटर स्क्रीन पे। तो चलिए let's set go. Okay guys, तो मैं आ चुका हूं यहाँ पे कंप्यूटर स्क्रीन पे और एज you can see ये मेरा गूगल का अकाउंट है और यहाँ पर जो है you can see यहाँ पे एक मैंने प्रोमो कोड भी, जैसे जैसे आप काम करते हैं आपको कुछ प्रोमो कोड मिलते हैं। तो मेरे पास यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड का जो है वो प्रोमो कोड आया था, तो जो कि मैंने लगाया और ये एक्टिव भी हो चुका है यू कैन सी गूगल की तरफ से। और यू कैन सी यहाँ पे हम बहुत सारी एड्स जो हैं वो रन करते रहते हैं, तो आप समझ सकते हैं एक्सपीरियंस भी अच्छा खासा अवेलेबल है। तो अभी यहाँ पर मैं एक कैंपेन हमारा अभी चल रहा है, राइट, वीडियो कैंपेन चल रहा है, उसको मैं दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं ईयर एंड सेल्स का। और यहां पर अगर आप देखें तो सेम प्रॉब्लम आपको देखने को मिल रही है, limited by budget. तो बजट जो है यहां पे 600 पर डे का मैंने सेट किया हुआ, तो इससे आप, अगर आप इसका सॉल्यूशन चाहते हैं तो बेसिकली ये बजट आने का पहले तो कारण जान लेते हैं। कारण सिंपल सा है, गूगल चाहता है कि भाई अगर आप एड रन कर रहे हो तो मुझे ज्यादा से ज्यादा पैसे दो, सो that कि आपका जो है मैं ज्यादा तक ज्यादा से ज्यादा कंटेंट को पहुंचा सकूं। तो मेन यही फंडा होता है। और दूसरी गलती हमारे ऊपर भी होती है, क्योंकि हम इतने सारी चीजें या इतनी वाइड रेंज ले लेते हैं या इतने सारे कीवर्ड स्टफ कर देते हैं, और उन कीवर्ड्स की अगर हम एवरेज स्पेंड जो है उसका, यानी कि उसकी एक कॉस्टिंग जो है वो इतनी ज्यादा होती है, तो अगर उनको हम मल्टीप्लाई करते हैं, लाइक से फॉर एग्जांपल आपके पास में दस कीवर्ड्स हैं और दस कीवर्ड का जो एक कॉस्टिंग एक कीवर्ड की है, से फॉर एग्जांपल फिफ्टी फोर रुपीज की है, तो ऑन एन एवरेज की, तो अगर मैंने दस कीवर्ड ऐसे लगा दिए तो क्या होगा, यहाँ पे पांच सौ चालीस रुपए मेरे बन रहे हैं, लेकिन मैं बजट कितने का लगा रहा हूं, पांच सौ रुपए का। तो यू कैन सी गूगल यहाँ पे जैसे ही आपकी एड अप्रूव हो जाएगी तो गूगल बोलेगा भाई ये जो आपने कीवर्ड यूज किए हैं उसके इस अकॉर्डिंग ये पांच सौ जो है पर डे का आपका बजट जो है वो कम पड़ रहा है, या तो आप बजट को इंक्रीज करो। पहला चीज क्या बोलता है कि आ, आप बजट को इंक्रीज करके यहां पर आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस रहा है इस limited by budget का, तो यानी कि अगर ये दिखने लग गया तो आपकी एड जो है वो भले ही आपने कितने दिन के लगा कर रखी है, शो नहीं होगी और बहुत ही रेयर केस में शो होगी और ऐसे में ऐसे टाइम पे शो होगी जहां पे आपको कोई बेनिफिट इसका नहीं मिलने वाला है। तो पहला ऑप्शन क्या है कि अगर आप यहां पे क्लिक करो लिमिट by budget पे और यू कैन सी यहां पर जो है आपको ये इक्कीस सौ रुपए का रिकमेंडेशन दे रहा है कि आप इक्कीस सौ पर डे कर दो तो आपको ये मिल जाएगा, ये मिल जाएगा, ये मिल जाएगा, ये मिल जाएगा, इतना हो जाएगा, उतना हो जाएगा, ये आपको रिकमेंडेशन दे रहा है, राइट। तो अगर आप इतना स्पेंड कर सकते हो तो आप डायरेक्टली इसको अप्लाई कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन फिर भी मैं आपको गारंटी देता हूं next day with in 24 hour फिर आपको ये limited by budget देगा। तो इससे अच्छा है कि यहां पर बढ़ाने से अच्छा है बजट को पहले आप कुछ और टास्क परफॉर्म कर सकते हैं। पहला क्या कर सकते हैं, अगर आप यहां पे जाएंगे कंटेंट के अंदर आपका, राइट, तो यहां पर आपके पास में बहुत सारे कीवर्ड्स होते हैं। तो यू कैन सी यहाँ पे बहुत सारे कीवर्ड्स और बहुत सारे, अ, जो टारगेट हमारा प्लेसमेंट है वो बहुत ज्यादा हमने यहाँ पे लगा के रखा था। तो हमने क्या करा, बहुत सारा चीजों को यू कैन सी पॉज कर दिया सो दैट कि ये आप काम कर सकते हैं। लाइक ये 20 आवर्स ऑफ सी सी एन ए का जो है ये मेरे को क्या करना है, बंद करना है, मैं इसको पॉज कर देता हूं। ये पॉज करने के बाद ऐसे बहुत सारे कीवर्ड्स या जो भी आपके टारगेट प्लेस हैं जहां पे ये प्लेसमेंट होगा, तो ऐसे में आप ये कम कर सकते हैं। कम करने से क्या होगा कि आप थोड़ी देर के बाद में देखेंगे कि आपका लिमिट by budget अगर उसके कंट्रोल में आ जाता तो ये हट जाएगा, लेकिन अगर नहीं हटता है तो ये पहला ऑप्शन था। उसके बाद सेकंड ऑप्शन क्या है, आप सेटिंग में चले जाएं। सेटिंग में जाने के बाद यहां पर आपकी जो लोकेशन लिखी हुई है तो हम ये लोकेशन को चेंज कर देते हैं। मैंने तीन लोकेशन सेलेक्ट कर रखी हैं। अब मैं यहां से एक लोकेशन को रिमूव कर देता हूं। लेट्स से इसको भी मैंने रिमूव कर दिया और दिल्ली को भी मैं यहां से रिमूव कर देता हूं। अब मेरे पास सिर्फ एक ही सिटी की लोकेशन है और इसको जो है मैं यहां पे सेव कर देता हूं। तो सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देता हूं और यहां पर अभी जब भी आप ये चेंजेस करेंगे इमीडिएटली आपको इसका कोई भी रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो उसके लिए आप तो एक दो मिनट वेट करें या कई बार चार पांच मिनट भी लग सकते हैं। और उसके बाद जब आप रिफ्रेश करके देखेंगे तो आपका ये लिमिट by budget का जो ऑप्शन है वो रिमूव हो जाएगा। तो मैं थोड़ी देर वेट करता हूं ये चेंजेस करने के बाद में, सो दैट कि आपको यहां पे दिखा सकूं। लेकिन अगर आप यहां पर ये सब करने के बाद भी आपका लिमिट by budget नहीं हटता है तो आप क्या करो, ये लोकेशन मैं अभी लेट मी सी, अगर मैं ये लोकेशन चेंज करके कुछ और करके एंटर देख सकूं तो मैं एडवांस सर्च पे जाता हूं, लोकेशन पे जाता हूं। लेट्स से मैं यहां पे सिर्फ और सिर्फ जोधपुर कर देता हूं, राइट। जोधपुर करके इसको टारगेट ऑडियंस में ले लेता हूं और इसको सेव कर देता हूं। और उसके बाद में मुंबई, क्योंकि एक बहुत बड़ा, बहुत क्राउडेड, बहुत ज्यादा पोटेंशियल वाला है, तो मैं उसको रिमूव करके एक बार के लिए यहां पे सेव कर देता हूं, राइट। तो सेव करने के बाद में भी यू कैन सी जोधपुर एक बहुत छोटी सी सिटी है, बट स्टिल यहां पर अभी आपका लिमिट by budget रिमूव नहीं हुआ है। So let's wait for some more time.
चलिए अभी एक दो मिनट हो गए, मैं वापस से एक बार रिफ्रेश करके देखता हूँ। सो, यहाँ पर अगर रिफ्रेश करने से आपका ये हट जाता है तब तो ठीक है, अगर नहीं हटता है तो यू कैन सी यहाँ पर हमने इतना चेंजेस कर दिए, राइट, उसके बावजूद भी ये रिमूव नहीं हो रहा है। ये अगर आ गया है तो डेफिनेटली गूगल तो आपसे पैसा लेकर ही रहने वाला है। सो, इसलिए इट्स बेटर कि आप ये जो चीज़ें लिखी करी गई हैं इनको ना करके हम क्या करें, सीधा थोड़ा सा बजट ही इंक्रीज कर देते हैं। तो मैं यहाँ पे वापस से जो लोकेशंस मुझे चाहिए हैं वो मैं डाल देता हूँ। लाइक मुझे चाहिए यहाँ पर दिल्ली सिटी चाहिए तो वो मैंने ऐड कर दी। उसके बाद में आई नीड से फॉर एग्जांपल मुंबई सिटी चाहिए मुझे, यहाँ पे मैंने इसको टारगेट कर लिया। उसके बाद में आई नीड पुणे, ये सिटी कर ली। और उसके बाद में लेट्स से जयपुर, तो मुझे जयपुर वाली सिटी भी चाहिए राजस्थान की, तो मैं इसको भी इंक्लूड कर लेता हूँ। देन उसके बाद में जो है मैं यहाँ पे इंदौर ले लेता हूँ, ये सिटी, इसको भी टारगेट में डाल देता हूँ। इतना डालने के बाद जो है मैं यहाँ पे इसको कर लेता हूँ सेव। और सेव करने के बाद जो है, क्योंकि अभी ये चेंजेस तो हो नहीं पा रहा है, तो what I do is the third option. Third option क्या है, let's increase the budget, right. तो ये रिकमेंडेड बोल रहा है, अगर आप उससे कम कर करोगे भी तो भी ये आपको मैं अभी यू कैन सी 600 था, अब मैंने 1300 रुपया करके अगर मैं इसको अप्लाई भी करता हूं तो यू कैन सी यहां पे नीचे जो है एक बजट आपका सेट हो रखा है। सो अभी मैं इसको 2100 पे करके और अप्लाई कर देते हैं, कोई बात नहीं। अब जैसे ही हमने ये देखो बजट किया, हमने बाकी सारे जो चेंजेस बहुत सारी वीडियोस के अंदर बताए जाते हैं, मैंने भी वो सारे आपको करके दिखाए, लेकिन मेरा पर्सनल जो एक्सपीरियंस रहा है वो ये कि ये जो यहाँ पे लोकेशन चेंज कर देना, कम कर देना या फिर कीवर्ड्स को कम कर देने से ये कई बार नहीं मानता है, राइट। ये सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज पे अटक जाता है कि बजट और ज्यादा स्टफ करो, बजट और ज्यादा आप इंक्रीज कर दो। तो यू कैन सी जैसे ही मैंने बजट पे चेंजेस करे, मुझे बिल्कुल भी वेट करने की जरूरत नहीं पड़ी, तुरंत ही ये जो है आपका एलिजिबल पे आ गया। और अभी जो है ये एलिजिबल पे आ गया, नेक्स्ट 24 आवर्स के बाद में ये वापस उसको ऑप्टिमाइज करेगा और फिर वापस से मुझे बजट को इंक्रीज करने के लिए बोलेगा, राइट। तो ये जो है आपके पास में एक तरीका है, अगर आप इससे जो है और ज्यादा बजट को इंक्रीज कर सकते हैं तब तो ठीक है, अगर नहीं कर सकते तो ये जो दो चीजें मैंने बताई, कीवर्ड्स को कम कर दो, राइट, और साथ ही साथ लोकेशंस को कम करके देख लो। अगर आपका फुलफिल होता है गोल तब तो ठीक है, और अगर नहीं होता है तो फिर मैं तो ये रिकमेंड करूंगा कि अगर आपकी एड के अंदर जो है limited by budget आ जाता है तो गूगल की एड को वहीं पे बंद करके दोबारा नई एड जो है वो क्रिएट करके उससे जितना परफॉर्मेंस कम समय के अंदर आप निकलवा सकते हो उतना निकाल लो, क्योंकि ये फिर थोड़ी देर जैसे आपके 24 आवर्स होंगे ये फिर आपको limited by budget के अंदर ऐड कर देगा। सो गाइज आई होप कि आपको जो है ये पूरा वीडियो पसंद आया होगा, क्योंकि मैंने यहाँ पे प्रैक्टिकल चीजें जो हैं वो आपको दिखाई हैं। सो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, और मैं मिलता हूं आपको फिर एक नए वीडियो के अंदर एक नए टॉपिक के साथ। Till then stay safe, good bye.